Hello dear friend, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli suman में। हमारे आज के video का टॉपिक है एक मिनट में कैसे प्रेगनेंसी confirm करें। जब एक फीमेल की प्रेगनेंसी ठहरती है तो जाहिर सी बात है बॉडी, मूड और बच्चेदानी के मुख के अंदर कुछ बदलाव आते हैं जो period miss Hone Se Pahle ही ये बता देते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो गई हैं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आप अपना pregnancy test करने के लिए अपने फिंगर्स का इस्तेमाल कभी भी बिल्कुल ना करें। अगर आप बार-बार अपनी फिंगर्स से cervix को टच करती हैं तो cervix पर इंजरी हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है और साथ ही आपको प्रेगनेंसी ठहरने में भी बहुत मुश्किल हो सकती है। finger test की जगह ऐसे बहुत सारे symptoms होते हैं जो प्रेगनेंसी कंसीव करने के बारे में आपको बताते हैं। तो चलिए फिर video शुरू करते हैं और जानते हैं वो कौन से ऐसे symptoms हैं जो कि पीरियड date से पहले ही आपकी प्रेगनेंसी को confirm कर देते हैं। तो नंबर वन है ब्रेस्ट टेंडरनेस। प्रेगनेंसी ठहरते ही फीमेल की बॉडी में हार्मोनल बदलाव होते हैं जिसकी वजह से आपकी ब्रेस्ट सेंसिटिव हो जाती है और आपको ब्रेस्ट में पेन भी महसूस हो सकता है। ब्रेस्ट को जब आप थोड़ा सा भी टच करेंगे तो उसमें आपको दर्द होगा। नंबर टू है फैटिग। हार्मोनल चेंजेस की वजह से आपकी बॉडी बहुत थक भी जाती है और थोड़ा सा काम करने पर आपको थकान महसूस होगी, तो इसलिए आपका सोने का मन भी करेगा। नंबर थ्री है नोजिया। प्रेगनेंसी ठहरने के बाद आपको उल्टी करने का मन भी करेगा। नंबर फोर है फूड क्रेविंग्स। आपको कुछ चीजें खाने का मन करेगा और साथ ही खाना पकने की स्मेल भी आपको बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। किसी चीज को खाने का आपका बहुत ज्यादा मन होगा या फिर जो मनपसंद भोजन है उससे आपको चिड़न होगी। कुछ खाने की चीजों को देखकर आपको उल्टी जैसा भी फील होगा। नंबर फाइव है लोअर एब्डोमिनल पेन। प्रेगनेंसी ठहरने के समय एम्ब्रियो यूट्रस वॉल पर अपनी जगह बना रहा होता है जिसकी वजह से आपको हल्का फुल्का पेन हो सकता है। आपको अपने पेट के निचले हिस्से में थोड़ा बहुत क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है, लेकिन आपको इस पेन को कम करने के लिए किसी भी पेन किलर का इस्तेमाल नहीं करना है। पेन किलर को खाने से आपका मिसकैरेज भी हो सकता है। नंबर सिक्स है हेडेक। प्रेगनेंसी ठहरने पर बॉडी में जब हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं तो जाहिर सी बात है सर में दर्द होगा और बॉडी में थकान तो होगी ही। नंबर सेवन है स्पॉटिंग। प्रेगनेंसी ठहरने पर आपको हल्की ब्लीडिंग हो सकती है। जब एम्ब्रियो यूट्रस में अपनी जगह बना रहा होता है तो उसकी वजह से आपको बूंदों के रूप में हल्की स्पॉटिंग हो सकती है।
नंबर एट है मूड स्विंग्स। आपका मूड कभी अच्छा रहेगा और कभी ख़राब रहेगा और ये सब हार्मोनल चेंजेस की वजह से हो रहा होता है। तो ये सारे ही symptoms इस चीज़ को दर्शाते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं, क्योंकि अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं और ये symptoms अगर आपको दिख रहे हैं तो आप समझ जाए कि आप प्रेग्नेंट हैं। और फ्रेंड्स, ऐसा भी हो सकता है कि किसी फीमेल को ये सिम्टम नज़र आए और किसी फीमेल को ये सिम्टम नज़र ना आए, क्योंकि सभी फीमेल्स की बॉडी एक जैसी नहीं होती है।
अगर आपको ये सिम्टम्स नज़र ना आए फिर भी आप finger test का यूज़ बिल्कुल ना करें। अगर आपको प्रेगनेंसी ठहरने के लक्षण नहीं नज़र आते हैं और आपका पीरियड भी मिस हो गए हैं तो आप पीरियड मिस होने के तीन से चार दिन बाद pregnancy test किट से अपना pregnancy test कर सकते हैं। सो आई होपफुली मेरा आज का video आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।